Hi everyone, यहाँ पर आज हम जानेंगे कि त्रिभुज जो है हथेली में व्यक्ति को क्या फल देता है। जैसे आप चित्र में देख सकते हैं गाइस कि एक गुरु पर्वत पर triangle है और एक भाग्य Rekha पर triangle है। ये दोनों triangle गाइस आपको बहुत ही ज़्यादा शुभ फल प्रदान करने वाले हैं गाइस। अगर आपकी भी हथेली में है तो समझिए आपके लिए बहुत ही शुभता लेकर आएंगे, अच्छाई लेकर आएंगे, क्योंकि गुरु का जो triangle होता है आपको स्पिरिचुअल बनाता है, आपके अंदर आध्यात्मिक विकास करता है, आपके अंदर सद्गुणों सद्भावों को लेकर आता है। साथ ही साथ आप बहुत ही ज़्यादा धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान होंगे। आपको कभी भी किसी का दुख जो है वो आप नहीं देख सकते हैं, बल्कि आप उनकी मदद करने लग जाएंगे। आप में अलाइनमेंट की क्रिया होगी, यानी किसी भी चीज़ को समझने की क्रिया होगी, किसी को भी बात को स्पष्ट समझाने की कला आपको आएगा, यानी ज्ञान का उदय आपके अंदर होगा, स्पिरिचुअल अवेकिंग आपके अंदर आएगा। आप बहुत ही ज़्यादा एक स्पिरिचुअल पर्सन के रूप में जाने जाएंगे और आप वैसा करेंगे भी गए। और आपको गुरु पर्वत पर triangle रहने से कभी सुख समृद्धि की, धन की कभी कमी नहीं होने वाली है। आप कोई भी काम करेंगे तो आप कभी भी पीछे नहीं हटेंगे, उस काम में आप लगे रहेंगे जब तक आपको सफलता न मिल जाए गाइज। क्योंकि आप किसी का इंतज़ार नहीं करते हैं, किसी का वेट नहीं करते हैं, बल्कि अपने हार्ड वर्क से अपने आध्यात्मिक जीवन को, स्पिरिचुअल लाइफ को बहुत अच्छे से जीते हैं और आप एक गुरु के रूप में जाने जाएंगे गाइज। ठीक उसी प्रकार जैसे आप भाग्य Rekha पर triangle देख रहे हैं, अगर ऐसा triangle है तो पर्टिकुलर उस उम्र में यानी 45 के उम्र में आपको बहुत ज़्यादा धन दौलत मिलेगा, आपके लाइफ में न्यू अपॉर्चुनिटी आएगी, यानी आपके अंदर वो मकान, धन दौलत या कोई आप बिजनेस भी करेंगे तो उसमें आपको बहुत बहुत ज़्यादा सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगा। यानी पर्टिकुलर आपको 45 के उम्र में धन धान्य और नए नए शुभ अवसर प्राप्त होंगे, गाड़ी बंगला, वो सारे सुख मिलेंगे जिसका आप वेट कर रहे थे, इंतज़ार कर रहे थे। तो भाग्य Rekha पर triangle रहना आपको एक संपन्न पर्सन बनाता है। और यहाँ पर रहने से ये भी होता है कि आप you are the priority, यानी आप एक प्राथमिक पर्सन बन जाते हैं, यानी आप साधारण नहीं, बहुत ही अच्छे इंसान बन जाते हैं, बहुत ही विशिष्ट पर्सन बन जाते हैं। आपकी लाइफ में गाइस बैलेंस की स्थिति बनी रहती है।
आपके जीवन की जो भी अवस्था है वो ज़्यादा भी नहीं होगी, कम नहीं होगी, बल्कि हर ऐसी परिस्थितियों में जिसमें विभिन्न प्रकार के विपरीत समय में आप संतुलन बनाकर रहना पसंद करेंगे।